हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा छह विज्ञान विषय के अध्याय बारह विद्युत तथा परिपथ के अभ्यास प्रश्नों की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने चैप्टर एक से लेकर ग्यारह तक सभी पाठों के अभ्यास प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हो। इस क्लास में हम आपके अध्याय बारह के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपके सामने दो रिक्त स्थान दी गई है, जिनकी आपको क्या करनी है, पूर्ति करनी है। पहले रिक्त स्थान है एक युक्ति। युक्ति का मतलब कोई भी डिवाइस जो परिपथ को तोड़ने के लिए उपयोग की जाती है, उसे क्या कहते हैं, उसे स्विच कहते हैं। ये क्या करती है, एक परिपथ को बीच में से तोड़ने का काम करती है। ठीक है, दूसरी खाली जगह है, एक विद्युत सेल में टर्मिनल होते हैं। कितने टर्मिनल होते हैं, दो, एक प्लस और एक माइनस। ठीक है, एक धनात्मक टर्मिनल और एक ऋणात्मक, इसे हम कहते हैं एक एनोड और एक कैथोड। आगे प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित कथनों पर सही या गलत का चिन्ह लगाइए। कुछ कथन दिए गए हैं, बताना है कि ये सही है या गलत है। पहला कथन है, विद्युत धारा वस्तुओं से होकर प्रवाहित हो सकती है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, विद्युत परिपथ बनाने के लिए धातु के तारों के स्थान पर जूट की डोरी प्रयुक्त की जा सकती है। क्या हम तारों के स्थान पर डोरी लगा सकते हैं? बिल्कुल गलत कथन है। तीसरा, विद्युत धारा थर्माकोल की शीट से होकर प्रवाहित हो सकती है, तो प्लास्टिक से प्रवाहित होकर नहीं हो सकती। अतः कथन कैसा है, गलत है। तो पहला कथन सही है, दूसरा और तीसरा गलत है। प्रश्न संख्या तीन, व्याख्या कीजिए, चित्र में दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब क्यों नहीं दीप्तमान होता है, यानी इस व्यवस्था के अंदर बल्ब क्यों नहीं जल रहा है। देखो तो आप ध्यान से देखोगे तो जो स्क्रू ड्राइवर है वो किसका बना होता है, वो प्लास्टिक का बना होता है। देखो ये क्या है, ये स्क्रू ड्राइवर है, इसको आप साधारण भाषा में पेचकस कहते हो। क्या है, स्क्रू ड्राइवर। अब इसका अगला वाला भाग ये तो लोहे का होता है, किसका होता है, लोहे का, लेकिन ये पीछे वाला भाग किसका होता है, प्लास्टिक का। और हम जानते हैं कि जो विद्युत धारा है वो कभी भी प्लास्टिक से होकर प्रवाहित नहीं हो सकती। तो तार का जो एक सिरा है वो एक सिरा विद्युत सेल से सीधा बल्ब से जुड़ा हुआ है, लेकिन दूसरा सिरा है वो एक रोधक से जुड़ा हुआ है। रोधक क्या है, ये प्लास्टिक वाला सिरा, और प्लास्टिक से कभी भी विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता, अतः बल्ब को रोशनी नहीं मिलती है, यानी करंट नहीं मिलता है, और इस कारण ये इस स्थिति में नहीं जलेगा। ठीक है, आगे बात करते हैं। चित्र में दर्शाए गए आलेख को क्या करना है, पूरा करना है, और बताइए कि बल्ब को दीप्तमान करने के लिए यानी जलाने के लिए तारों को स्वतंत्र सिरों को किस प्रकार जोड़ना चाहिए वो आपको बताना है। तो देखो, इस बल्ब का एक सिरा तो यहाँ पर जुड़ा हुआ है ऊपर, ठीक है, ये स्विच है तो इसको कैसे जोड़ेंगे कि ये बल्ब क्या हो जाए, जलना शुरू हो जाए। तो बल्ब को प्रकाश में लाने के लिए तार के मुक्त सिरों को बल्ब से जोड़ना पड़ता है ताकि विद्युत परिपथ क्या हो जाए, पूरा हो जाए और इसके माध्यम से विद्युत प्रवाह और बल्ब क्या देते हैं, विद्युत प्रवाह और बल्ब प्रकाश देते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो ये खाली सिरे हैं इन सिरों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ से जोड़ना पड़ेगा। यानी इस सिरे को हम क्या करेंगे, बल्ब के इस सिरे से जोड़ देंगे और इस बटन को यहाँ से जोड़ देंगे। ठीक है, जिससे हमारा क्या होगा, ये बल्ब जलना शुरू हो जाएगा। ठीक, आगे बात करें, विद्युत स्विच को उपयोग करने का क्या प्रयोजन है। कुछ विद्युत साधित्रों के नाम बताइए जिनमें स्विच उनके अंदर ही निर्मित होते हैं। सबसे पहले क्या बताना है कि जो हम स्विच या बटन लगाते हैं उसका उपयोग क्या है, और कुछ हमें ऐसे विद्युत उपकरणों के नाम बताने हैं जिसमें पहले से अंदर स्विच या बटन लगा होता है। तो देखो, विद्युत स्विच है वो क्या काम आता है, आप सब जानते होंगे, बटन क्यों लगाते हैं। विद्युत स्विच का उपयोग जो विद्युत हमारे उपकरण है उनको चालू और बंद करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। जब हम स्विच ऑन करते हैं तो सर्किट यानी उस परिपथ में करंट प्रवाहित होना क्या होता है, शुरू होता है। और हम स्विच ऑफ कर देते हैं यानी बंद कर देते हैं तो विद्युत प्रवाह क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। जैसे बात करें टीवी में, टेबल लैंप में, तो इनमें जो विद्युत स्विच है वो पहले से क्या होता है, निर्मित होता है। जैसे आपने देखा होगा टीवी के अंदर पहले से बटन लगा होता है, आप अगर ऑन करोगे टीवी चालू हो जाएगी, ऑफ करोगे टीवी बंद हो जाएगी। इसी तरह जो लैंप होते हैं, स्टडी लैंप जो टेबल पर लगे होते हैं, उनमें भी स्विच होता है। अगर आप स्विच को ऑन करोगे तो बल्ब जलेगा, स्विच को ऑफ करोगे तो बल्ब बंद हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करें, चित्र 12.14 में सुरक्षा पिन की जगह यदि रबड़ लगा दे तो क्या बल्ब दीप्तिमान होगा? तो क्या बोला है, जो सुरक्षा पिन है उसकी जगह में क्या लगाना है, रबड़ लगाना है। तो देखो, सुरक्षा पिन की बजाय अगर हम रबड़ का उपयोग करें तो बल्ब नहीं जलेगा। क्यों? क्योंकि जो सुरक्षा पिन है वो किसकी बनी होती है, धातु की। सुरक्षा पिन को आप कह सकते हो फ्यूज भी कह सकते हो, है ना। तो जब धातु की बनी है तो उसमें बिजली का जो चालन है वो आसानी से हो जाएगा। लेकिन बात करें रबड़ की, रबड़ क्या है, एक इंसुलेटर है और रबड़ के माध्यम से विद्युत प्रवाह को पास करने की कोशिश करते हैं तो विद्युत बल्ब प्रकाश को क्या करेगा, नष्ट कर देगा। ऐसी स्थिति में बल्ब नहीं जलेगा, क्योंकि सिंपल सी बात है, जो रबड़ है वो रबड़ में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होगा और ऐसी स्थिति में बल्ब नहीं जलेगा। ठीक है, आगे बात करें, चित्र 12.15 में दिखाई गई परिपथ में बल्ब दीप्तिमान होगा या नहीं होगा। तो देखो, यहाँ पर जो सर्किट दिया गया है वो मैंने चित्र यहाँ पर नहीं बनाया है। तो चित्र में क्या दिया हुआ है, एक सर्किट है और उससे बल्ब जुड़ा हुआ है। सिंपल सी बात है, जैसे एक सेल दिया हुआ है, ऐसा मैं चित्र बना देता हूँ। देखो ये ऐसा, ये सेल है और यहाँ पर इससे एक बल्ब जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये इधर से जुड़ा हुआ है, एक इधर से। तो सिंपल सी बात है, जो परिपथ है वो पूरा है और जब सर्किट पूर्ण है तो सर्किट में कोई भी स्विच कनेक्ट नहीं है, यहाँ पर कोई भी बटन नहीं लगा हुआ स्विच। तो ऐसी स्थिति में ये बल्ब सीधा किससे जुड़ा हुआ है, सीधा इस इस परिपथ से क्या हुआ है, जुड़ा हुआ है। तो जब इसमें विद्युत प्रवाह होगा तो क्या हो जाएगा, बल्ब क्या हो जाएगा, जलना शुरू हो जाएगा। बल्ब क्या हो जाएगा, दीप्त होना शुरू हो जाएगा क्योंकि इसमें डायरेक्ट करंट प्रवाहित हो रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न, किसी विद्युत के साथ चालक परिचित्र परिचित्र का उपयोग करके ये देखा गया है कि बल्ब दीप्तमान होता है, क्या इस वस्तु का पदार्थ विद्युत चालक है या विद्युत रोधक, व्याख्या कीजिए। देखो क्या प्रश्न कह रहा है, किसी वस्तु के साथ चालक परिचित्र का उपयोग, चालक परिचित्र का मतलब है कोई दूसरी डिवाइस जोड़ दी जिसमें करंट प्रवाहित होता है, ठीक है। तो क्या ये वस्तु विद्युत का चालक है या विद्युत की रोधक है, व्याख्या करनी है। देखो बल्ब क्या हो रहा है, दीप्तमान जल रहा है, अगर बल्ब जल रहा है तो निश्चित रूप से उसमें विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है। तो देखो वस्तु की सामग्री विद्युत की क्या होती है, सुचालक होती है, इसीलिए इसमें क्या होता है, करंट प्रवाहित होता है। यदि वस्तु की सामग्री बिजली की गैर संवाहक होती, यानी उसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता, तो विद्युत के माध्यम से पारित नहीं किया जा सकता था और बल्ब कभी भी प्रकाश में नहीं आ सकता था। वस्तु का पदार्थ कैसा है, विद्युत चालक है, क्योंकि विद्युत धारा केवल चालकों में से ही क्या हो सकती है, प्रवाहित हो सकती है और कभी भी रोधक पदार्थों में से प्रवाहित नहीं हो सकती। तो यदि बल्ब जल रहा है, इसका मतलब जो चालक परिचित्र है उसके अंदर जो पदार्थ यूज किया गया है वो क्या है, विद्युत का चालक है, इसी कारण से बल्ब क्या हो रहा है, बल्ब जल रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न, आपके घर में स्विच की मरम्मत करते समय विद्युत मिस्त्री रबर के दस्ताने क्यों पहनता है, व्याख्या कीजिए। तो देखो रबर के दस्ताने क्या है, विद्युत इंसुलेटर है, यानी विद्युत के प्रतिरोधक है, उसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता, विद्युत धारा के वो कुचालक है। इसीलिए क्योंकि विद्युत प्रवाह सर्किट के साथ हमारे खराब संपर्क में प्रवेश करने से क्या रहता है, विफल रहता है। मतलब क्या हुआ कि अगर जो मिस्त्री है वो अगर स्विच या सर्किट को सही कर रहा है और बाय चांस किसी कारण से अगर उसमें करंट आ गया और उसके हाथ में अगर रबर पहने हुए हैं, रबर के दस्ताने, तो उस रबर के दस्तानों से होकर कभी भी विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होगा और उसे किसी भी प्रकार के नुकसान की संभावना नहीं होगी, ठीक है। और अगर अगर वो रबर के दस्ताने नहीं पहनेगा तो किसी दुर्घटनावश उसके हाथों में करंट आ सकता है और उसे जान को नुकसान हो सकता है। तो उससे बचने हेतु, उस दुर्घटना से बचने हेतु, ताकि उसमें विद्युत धारा का प्रवाह ना हो और उसे कोई नुकसान ना हो, इस हेतु वो क्या करता है, अपने हाथों में रबर के दस्तानों का उपयोग करता है, ठीक है।
अगला प्रश्न, विद्युत मिस्त्री द्वारा उपयोग किए जाने वाले औजार जैसे पेचकर, पेचकस, ये पेचकस है, और प्लायर्स के हथों पर प्राय प्लास्टिक या रबर के आवरण चढ़े होते हैं, क्या आप इसका कारण समझा सकते हैं? सिंपल सी बात है, जो मिस्त्री वगैरह होते हैं लाइट के, उनके पास जितने भी उपकरण होते हैं, जैसे पक्कड़ होगी जिसे पेचकस बोलते हैं, फिर प्लायर्स हो गए, उसके अलावा रबर के दस्ताने हो गए, जूते हो गए, सब प्लास्टिक की चीज़ों के बने होते हैं या उनके हत्थे होते हैं वो प्लास्टिक के होते हैं। ठीक है, तो क्यों होते हैं वो बताना है। तो मैं देखो, मैंने अभी बताया था कि जो रबर या प्लास्टिक होता है वो विद्युत का क्या होता है, कुचालक, उसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता। तो जब भी जो विद्युत का मिस्त्री होता है, जब वो विद्युत उपकरणों या विद्युत परिपथ की मरम्मत करता है तो उसमें विद्युत करंट लगने की क्या होती है, संभावना रहती है। तो उस दुर्घटना से बचने हेतु वो ऐसे उपकरणों का प्रयोग करता है जिनके ऊपर प्लास्टिक या रबर के आवरण चढ़े हो, ताकि फिर किसी भी प्रकार का शॉर्ट सर्किट या उसमें करंट प्रवाहित हो तो उसके हाथों तक नहीं पहुंच सके और उसकी जान को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना हो। ठीक है, वो उसे क्या करते हैं, बिजली के झटकों से बचाने का काम करते हैं। तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय की सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिया है। उम्मीद करता हूँ सारे प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।